Hello दोस्तों, मैं हूं मुनव्वर और आप देख रहे हैं M Tech Munawwar चैनल को। दोस्तों आज की जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, बहुत ही ख़ास होने वाली है, क्योंकि दोस्तों जैसे कि आपका मोबाइल मान लो कभी चोरी हो जाता है तो आप क्या करोगे। तो आज के जो वीडियो में जो एप्लीकेशन के बारे में आपको बताऊंगा वो एप्लीकेशन दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त है। दोस्तों इससे दोस्तों आप सब कुछ पता कर सकते हो कि चोर आपका मोबाइल चोरी करके कहाँ है, लोकेशन, चोर की सेल्फी, चोर की वीडियो, चोर की वॉइस रिकॉर्डिंग, एवरीथिंग आप पता कर सकते हो इस एप्लीकेशन से। और भी बहुत कुछ है इस एप्लीकेशन में, तो ये सब जानने के लिए दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहे और चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से चैनल को SUBSCRIBE कर ले। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एप्लीकेशन के बारे में बताता हूँ कौन सी एप्लीकेशन है। तो Hammer Security करके ये एप्लीकेशन है और ये आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगी। प्ले स्टोर में जाके आप Hammer Security यहाँ पे टाइप करोगे तो ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी, track it even if it is off. तो ये वाली जो एप्लीकेशन है दोस्तों इसको आपको इंस्टॉल करना है, बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन है। 4.5 की इसकी रेटिंग है और लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके इसको इंस्टॉल कर सकते हो या फिर डायरेक्ट प्ले स्टोर पर भी जाके इसको सर्च करके इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, तो चलो दोस्तों अब जानते हैं कि इस एप्लीकेशन को यूज़ कैसे करना है, इसके अंदर क्या-क्या ऑप्शन मिलते हैं। तो चलो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। तो ओपन करने के बाद दोस्तों इसे नेक्स्ट नेक्स्ट करना है सिंपली। उसके बाद यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है इनेबल डिसेबल का, ठीक है। तो इन सभी ऑप्शन को यूज़ करने के लिए बस खाली आपको इनेबल और डिसेबल करना है। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पे दो काम करना है। वो दो काम क्या है कि एक आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर इसमें ऐड करना है और अपना ईमेल आईडी, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर अपना ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना कोई भी एक कॉन्टैक्ट नंबर ऐड कर लेंगे तो यहाँ पे मैं एक अपना एक नेम दे देता हूँ उस कॉन्टैक्ट नंबर को। उसके बाद यहाँ पे आपको कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। कंट्री सेलेक्ट करने के बाद आपको और यहाँ पे आपको अपने फैमिली मेम्बर का फ़ोन नंबर ऐड करना है या फिर आपके पास दूसरा मोबाइल हो उसके अंदर सिम लगाओ तो वाला फ़ोन नंबर ऐड करना है और यहाँ पे सबमिट कर देना। बस यहाँ पे एक काम हो गया। अब यहाँ पे जो दूसरा काम है वो यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे ऐड करना है और इसको रजिस्टर करना है, ठीक है। इससे क्या होगा दोस्तों कि यहाँ पे ईमेल आईडी और जो फ़ोन नंबर है, अगर आपका मोबाइल चोरी हो जाता है तो सारी जो डिटेल है वो ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर पे आती रहेगी, ठीक है। और यहाँ पे आप ईमेल आईडी रजिस्टर करोगे तभी यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे ट्रैक कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे ईमेल आईडी, यहाँ पे रिपीट ईमेल आईडी में आपको सेम सेम ईमेल आईडी यहाँ पे डालना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कोई एक नया पासवर्ड यहाँ पे आपको डालना है, आपकी ईमेल आईडी का पासवर्ड नहीं डालना है। यहाँ पे कोई भी एक नया पासवर्ड यहाँ पे बना देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको रजिस्टर पे क्लिक कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो काम हो गया जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अब इसके बाद यहाँ पे इसको इनेबल कर दोगे तो यहाँ पे अपने फ़ोन को पूरी तरह से यहाँ पे ट्रैक कर सकते हो। यहाँ पे फ़ोन नंबर भी ऐड हो गया और ईमेल आईडी भी ऐड हो गई। तो अगर आपका मोबाइल अब चोरी हो जाता है तो आप सब कुछ ट्रैक कर सकते हो, आपके फ़ोन नंबर पे सारा नोटिफिकेशन आता रहेगा, आपकी मेल पे भी सब कुछ आता रहेगा। तो अब यहाँ पे आप देखोगे सबसे पहला जो ऑप्शन है फेक शटडाउन, ठीक है। अगर आपका फ़ोन चोरी हो जाता है या फिर आपका फ़ोन कोई भी चोर चुरा लेता है, अगर वो इसको शट डाउन करने की कोशिश करेगा तो वो शट डाउन नहीं होगा, बल्कि एक फेक शट डाउन होगा और चोर को लगेगा कि मोबाइल स्विच ऑफ हो गया, लेकिन मोबाइल स्विच ऑफ नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे एरोप्लेन मोड, ठीक है, तो जो मोबाइल का एरोप्लेन मोड है उसको यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हो फेक एरोप्लेन मोड से। अगर चोर उसको एरोप्लेन मोड पे करना चाहेगा तो वो फेक एरोप्लेन मोड होगा, आप फिर भी सब कुछ ट्रैक कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों पैनिक बटन, ठीक है, अगर इसको इनेबल कर दोगे तो हर टाइम मतलब जो भी चोर मोबाइल में कर रहा होगा उसकी नोटिफिकेशन आपके मेल में और आपके फ़ोन नंबर पे आता रहेगा, जो भी फ़ोन नंबर आपने ऐड किया है। उसके बाद यहाँ पे ऐप लॉक कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे लो बैटरी एसएमएस है, अगर चोर ने आपका मोबाइल चोरी कर लिया है तो आपके मोबाइल में कितना परसेंटेज बैटरी है वो आपको एसएमएस या फिर मेल के ज़रिए आता रहेगा। उसके बाद यहाँ पे जो सेल्फी है, अगर इसको इनेबल कर दोगे तो यहाँ पे चोर आपका मोबाइल अगर चोरी कर लेगा, उसके अंदर थ्री टाइम अगर कुछ भी करने की कोशिश करेगा तो आपका मोबाइल उस चोर की सेल्फी, वीडियो, वॉइस रिकॉर्डिंग सब कुछ आपके मेल में और आपके फ़ोन नंबर पे जो भी आपने ऐड किया रहेगा उस पर भेज देगा। उसके बाद यहाँ पे कार कोलिशन डिटेक्टर, ठीक है, अगर आप किसी गाड़ी में हो और टक्कर वक्कर हो जाती है तो भी ये आपके मेल पे, आपके फ़ोन नंबर पे ये फ़ोन की पूरी लोकेशन सेंड कर देगा, जिससे आप मतलब फ़ोन को ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो चलो यहाँ पे सबको यहाँ पे इनेबल करते हैं। तो यहाँ पे किसी भी एक चीज़ को यहाँ पे इनेबल करोगे तो यहाँ पे परमिशन अलाउ करना होगा। तो यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी में जाके यहाँ पे जो हैमर है इसको यहाँ पे ऑन कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे इसको ऑन कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो नोटिफिकेशन एक्सेस है इसको भी यहाँ पे आपको ऑन कर देना है। अब यहाँ पे जो एक्टिव डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर, तो अब ये क्या है दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो एक्टिव दिस डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर, ठीक है। अगर इसको आप एक्टिव कर देते हो तो आपका मोबाइल में जो ये एप्लीकेशन है इसको कोई भी अनइंस्टॉल नहीं कर पाएगा जब तक आप इसको डीएक्टिवेट नहीं कर देते। तो यहाँ पे मैं इसको कैंसिल करता हूँ और आपको आगे बताता हूँ सारे परमिशन को अलाउ करके। तब मैं यहाँ पे परमिशन पे आ गया, तो यहाँ पे जो सभी परमिशन है इन सबको यहाँ पे अलाउ कर देना है, ठीक है, ताकि हम इस फ़ोन को ट्रैक कर पाए अपने किसी भी फ़ोन से इसकी वेबसाइट पे जाके। अब यहाँ पे बचा सिर्फ डिवाइस एडमिन, जिसको अभी हमने एक्टिव नहीं किया है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे एक्टिव डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर पे यहाँ पे लाके छोड़ दिया। तो चलो इसको यहाँ पे एक्टिव कर दिया, ठीक है, एक्टिव हो गया। अब यहाँ पे सभी ऑप्शन को आप यहाँ पे इनेबल कर देंगे एक एक करके, ठीक है, ताकि आप पूरी तरह से इस फ़ोन को ट्रैक कर पाओ। अगर आपका फ़ोन चोरी हो जाता है या कहीं आप भूल जाते हो तो आप इजीली अपने इस फ़ोन को ट्रैक कर पाओगे पूरी तरह से। तो अब मैं यहाँ पे फेक शटडाउन को यहाँ पे इनेबल करता हूँ, तो यहाँ पे बता रहा है पावर ऑफ your phone, ठीक है। तो जब यहाँ पे पावर ऑफ हो जाएगा तो यहाँ पे आप किस तरह से इसको ऑन कर सकते हैं वो यहाँ पे आपको बता रहा है, ठीक है, किस किस तरह से यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपके पास है तो इसको कैसे ऑन करना है, या फिर चोरी हो गया तो इसको कैसे ऑन करना है, सब मैं बताता हूँ आपको आगे। तो चलो यहाँ पे मैं पावर को यहाँ पे ऑफ कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं ये एक फेक शटडाउन आ गया, ठीक है, ये ओरिजिनल नहीं है, ये फेक है, ठीक है। इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, तब यहाँ पे मैं खुद यहाँ पे पहली बार इसको ऑन कर रहा हूँ अपने फ़ोन में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको बता रहा है कि किस तरह से इसको ये आप ऑन कर पाओगे, ठीक है। तो अब ये पूरी तरह से अब ये शट डाउन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ भी काम नहीं करेगा, ठीक है।
चाहे आपका फ़ोन चोरी हो गया हो, चाहे फिर कुछ भी हो गया, अब यहाँ पे कुछ भी काम नहीं करेगा। तो चलो अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको ऑन कैसे करना है। अगर आपका फ़ोन आपके पास है तो आपको क्या करना है, आपको चार्जर लेना है, ठीक है, और यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देना, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे कनेक्ट करोगे तो यहाँ पे पावर यहाँ पे ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इमरजेंसी मोड आ रहा है, तो आप यहाँ पे इसको यस कर सकते हो। तो इससे क्या होगा कि यहाँ पे ये ऑन हो जाएगा। तो चलो मैं इसको यहाँ पे नो कर देता हूँ, इसको मैं कभी भी यहाँ पे ऑन कर सकता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन यहाँ पे ऑन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे फ़ोन ऑन हो गया, लेकिन अगर आपका फ़ोन चोरी हो जाएगा तो चोर तो इस तरह से नहीं ऑन कर पाएगा, क्योंकि उसको पता ही नहीं होगा कि इसको कैसे ऑन करना है, क्योंकि ये सिर्फ आपको पता होगा कि इस फ़ोन को कैसे ऑन करना है। तो यहाँ पे मैं अभी चार्जर से ऑन करके बता रहा हूँ। तो दूसरा जो ऑप्शन है वो वेबसाइट के थ्रू होगा, तो उससे भी आप इसको सेट डाउन कर सकते हो, इसका सेट डाउन ऑन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप अगर आपके पास है, आप इसको सेट डाउन कर रहे हो तो आप खाली चार्जर लगा के इसको ऑन कर सकते हो। बस चार्जर लगाना है और यहाँ पे पावर ऑन का बटन दबाना है, यहाँ पे ये ऑन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इस एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको शो कर रहा है, ठीक है। तो इसको भी आपको यहाँ पे हाइड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे होल्ड करना है, यहाँ पे मोर सेटिंग में चले जाना है और यहाँ पे इसे ब्लॉक ऑल पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो अभी यहाँ पे जो इस एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे नहीं आएगी, ठीक है। तो अब आ जाते हैं फेक एरोप्लेन मोड पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे वाईफाई है, एरोप्लेन मोड है, डाटा है और यहाँ पे लोकेशन है। तो ये तो सब ओरिजिनल है, ठीक है। लेकिन हम जो फेक वाला aeroplane mode, wifi, data, location है उसको यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप नीचे देखोगे तो यहाँ पे जो Hammer Security का यहाँ पे जो फेक एरोप्लेन मोड, यहाँ पे फेक लोकेशन, यहाँ पे फेक डाटा और यहाँ पे वाईफाई है, इन सबको आप रिप्लेस कर सकते हो ओरिजिनल वाले से। आप इसको ऊपर कर दो और जो ओरिजिनल वाला है उसको नीचे लाके यहाँ पे छोड़ दो, ठीक है। तो एक यहाँ पे मैं आपको करके बताता हूँ यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे चलो एरोप्लेन मोड है या फिर डाटा या फिर वाईफाई या फिर लोकेशन, आप किसी को भी यहाँ पे रिप्लेस कर दो या फिर चारों को रिप्लेस कर दो, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे चलो मैं एरोप्लेन मोड है इसको यहाँ पे रिप्लेस करता हूँ। आपको यहाँ पे होल्ड करना है और यहाँ पे ऊपर लेके जाना है और यहाँ पे छोड़ देना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो ओरिजिनल वाला है इसको ऐसा होल्ड करना है और यहाँ पे अंदर ला के इसको छोड़ देना, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो फेक वाला है वो ऊपर आ गया। इसी तरह से आप यहाँ पे लोकेशन या फिर वाईफाई या फिर डाटा सबको यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हो। अब यहाँ पे अगर चोर इसको एरोप्लेन मोड पे करना चाहेगा तो उसको लगेगा कि हाँ एरोप्लेन मोड पे हो गया, लेकिन एरोप्लेन मोड पे नहीं होगा। तो यहाँ पे सब कुछ ऑन ही रहेगा और सब कुछ यहाँ पे ट्रैक करते रहोगे आप, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे डाटा या फिर लोकेशन वाईफाई को यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हो। और चोर अगर इन सबको ऑफ भी कर देगा ना, तब भी आपके मोबाइल में डेटा, लोकेशन, वाईफाई और यहाँ पे एरोप्लेन मोड सब कुछ ऑन रहेगा और आप सब कुछ यहाँ पे ट्रैक कर पाओगे। तभी यहाँ पे मैंने सब कुछ यहाँ पे क्लियर कर दिया। अब मैं यहाँ पे आपको स्विच ऑफ करके इसको सेट डाउन करके यहाँ पे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे ये फेक सेट डाउन हो रहा है, तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ये सेट डाउन हो गया, लेकिन अब यहाँ पे ये कुछ भी काम नहीं करेगा, ठीक है। चाहे आपका मोबाइल चोरी हो गया हो या फिर कहीं भी गुम हो गया हो, तो यहाँ पे ये मोबाइल ऑन ही नहीं होगा जब तक आप इसको खुद से ऑन ना कर दे, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है Hammer Security, ठीक है।
तो ये आपको टाइप करना है, यहाँ पे Hammer Security आ गया, ठीक है। इसको यहाँ पे सर्च कर लेना है और यहाँ पे आप देखोगे तो ये वाली वेबसाइट आ गई। इस पर आपको क्लिक करना है तो ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी Hammer Security. अब यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालना है, जो ईमेल आईडी से आपने इसको रजिस्टर किया, ठीक है। ईमेल आईडी डालना है और पासवर्ड डालना है जो आपने इस एप्लीकेशन को रजिस्टर करने के टाइम डाला था, ठीक है। तो ईमेल आईडी और पासवर्ड जैसे डाल के आप इसको लॉगिन करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो सब कुछ यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे आप कमांड दे सकते हो कि आपको क्या करना है, आपका जो मोबाइल चोरी हो गया उसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे track location है, यहाँ पे टेक फोटो है, टेक वीडियो है, अलार्म हो गया, लास्ट मैसेज हो गया, फेक सेट डाउन हो गया, इमरजेंसी मोड हो गया, तो सब कुछ यहाँ पे आप ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर आप चोर की फ़ोटो देखना चाहते हो या फिर चोर की वीडियो या फिर चोर की वॉइस रिकॉर्डिंग सुनना चाहते हो तो सब कुछ यहाँ पे ट्रैक कर सकते हो आप। यहाँ पे जैसे जैसे यहाँ पे आप इसको कमांड दोगे तो वैसे वैसे ये क्या करेगा, उसकी चोर की फ़ोटो, चोर की वीडियो, वॉइस रिकॉर्डिंग, लोकेशन सब कुछ आपके फ़ोन नंबर पर और आपके ईमेल आईडी पे ये सेंड करता रहेगा और आप इजीली अपने मैसेज के थ्रू या फिर ईमेल आईडी के थ्रू उसको यहाँ पे ट्रैक कर पाओगे। तो चलो आपको यहाँ पे मैं कुछ यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे मैं इसको यहीं से सेट डाउन करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको सेट डाउन भी कर सकता हूँ और ऑन भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे जो सेट डाउन है, अब इसको यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ऑन कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखो ये वाला मोबाइल जो है ये यहाँ पे ऑफ हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ये कुछ भी काम नहीं करेगा, चाहे ये कुछ भी कर लो, यहाँ पे कोई सा भी बटन दबा लो, ये कुछ भी काम नहीं करेगा, ठीक है, जब तक आप इसको यहाँ से वापस से ऑन नहीं कर दो, ठीक है। तो अब इसको कैसे ऑन करना है, तो वापस इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे सेट डाउन ऑफ कर देना, ठीक है। तो जैसे इस पर ऑफ करोगे तो यहाँ पे जो पावर का बटन है इस मोबाइल का, जैसे मैं इसको क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखो ये ऑन हो गया, ठीक है, और ये काम कर रहा है, ठीक है। तो बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन है दोस्तों, इससे आप अपने चोरी हुए मोबाइल को पूरी तरह से ट्रैक कर सकते हो, ए टू जेड ट्रैक कर सकते हो। और दोस्तों अब इसके अंदर मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे कि ये एप्लीकेशन को अगर आपको यूज़ करना है तो अगर आप इसको प्रीमियम नहीं लेना चाहते हो तो आपको क्या करना है दोस्तों, इसको जैसे कि यहाँ पे आप ऊपर की तरफ देख सकते हो अभी ये छः दिन के लिए फ्री है। तो अगर आप प्रीमियम नहीं लेना चाहते हो, आप इसको फ्री यूज़ करना चाहते हो, क्या करोगे, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे आप देखोगे, आप यहाँ पे कोई भी एक ऐड देखोगे तो इसका जो दो दिन यहाँ पे टाइम है वो यहाँ पे एक्सटेंड हो जाएगा। तो यहाँ पे इस तरह से ऐड देख के मतलब दो दो दिन यहाँ पे जो टाइम है इसको यहाँ पे बढ़ा सकते हो। बस खाली आपको एक ऐड देखना है और यहाँ पे जो टाइमिंग है वो बढ़ती चली जाएगी। तो यहाँ पे जितने ऐड देखोगे यहाँ पे उतनी यहाँ पे जो डे है वो यहाँ पे एक्सटेंड होता चला जाएगा। तो इस तरह से आप इसको फ्री यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपको इसको रिमोटली भी एक्सेस करना है तो यहाँ पे ईमेल आईडी डाल के यहाँ पे वॉच ऐड पे क्लिक करोगे तो भी यहाँ पे आपका जो दो दिन है वो यहाँ पे एक्सटेंड हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको प्रीमियम लेना है तो अलग बात है। तो चलो अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, अगर आप इसको अनइंस्टॉल करना चाहोगे तो ये अनइंस्टॉल नहीं होगा जब तक आप इसको जो एक्टिव डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर है उसको डीएक्टिवेट नहीं कर देते, ठीक है। जब तक आप इसको डीएक्टिवेट नहीं करोगे जब तक ये अनइंस्टॉल नहीं होगा, ठीक है। तो अगर आप इसको अनइंस्टॉल करना चाहते हो तो आपको ये डीएक्टिवेट करना होगा, उसके बाद आप इसको अनइंस्टॉल कर, कर पाओगे।
अगर आपको यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे मोबाइल की सेटिंग में चले आना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ पे खाली आपको एडमिनिस्ट्रेटर यहाँ पे टाइप करना है। तो यहाँ पे आप देखो यहाँ पे डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ यहाँ पे डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे हमर है, इसको अनचेक कर देना, ठीक है। अब यहाँ पे इस पर क्लिक करके यहाँ पे इसको डीएक्टिवेट कर देना, ठीक है। अब ये डीएक्टिवेट हो गया है। अब इसके बाद आप चाहो तो इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो चलो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे इस एप्लीकेशन से हमने जो जो ट्रैक किया है। जैसे कि यहाँ पे मैंने जो सेल्फी ट्रैक किया था तो उसको मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे जो ईमेल है इसको मैं ओपन करता हूँ और आपको बताता हूँ कि वो सब कहाँ मिलेगा। वो सब आपको मिलेगा यहाँ पे स्पैम फोल्डर में, ठीक है। यहाँ पे जो स्पैम वाला फोल्डर है इसमें आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसको ओके करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे हमर से जो भी यहाँ पे ट्रैक हुआ है वो यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे जो फोटो, वीडियो या फिर वॉइस रिकॉर्डिंग या फिर कुछ भी हो, सब कुछ यहाँ पे आपको स्पैम फोल्डर में मिलेगा और यहाँ पे जाके आपको सब कुछ डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे जो चोर की यहाँ पे जो सेल्फी है, जैसे कि यहाँ पे मैं जो सेल्फी यहाँ पे ट्रैक किया था उसको यहाँ पे मैं डाउनलोड करके देख सकता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ये ऊपर एलईडी की यहाँ पे जो फोटो है वो लिया हुआ है, क्योंकि मोबाइल सीधा था तो यहाँ पे जो एलईडी की फ़ोटो है वो यहाँ पे आई है, ठीक है। और ये सब कुछ दोस्तों उस कॉन्टैक्ट नंबर पे भी सेंड हो जाएगा, जो कॉन्टैक्ट नंबर आपने सबमिट किया रहेगा उस पर भी आपको जो selfie, voice recording, video, location सब कुछ वहाँ पे भी आपको सेंड हो जाएगा। लेकिन मैंने यहाँ पे कोई सिम कार्ड नहीं लगाया था इस मोबाइल में, इसीलिए मतलब इस मोबाइल से कोई भी मतलब नोटिफिकेशन मेरे दूसरे नंबर पे सेंड नहीं हुआ है, क्योंकि बिना सिम कार्ड के कोई भी यहाँ पे जो ट्रैकिंग वाली चीज़ें वो सेंड नहीं होगी। सिम कार्ड लगा होना चाहिए, नहीं तो जो भी है सब कुछ ईमेल पे आएगा, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे ईमेल पे आपको फिर भी मिल जाएगा। मतलब ये है कि दोस्तों अगर आपने सिम कार्ड नहीं लगाया है या फिर चोर ने सबसे पहले सिम कार्ड ही निकाल दिया तब भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, जो जीमेल आपने यहाँ पे रजिस्टर किया है उस पर जो सब कुछ डिटेल है, ट्रैकिंग है, सब कुछ जीमेल पे आपको आता रहेगा। वहाँ से जाके आपको सब कुछ ट्रैक कर सकते हो। सब कुछ यहाँ पे कमांड दे के ट्रैक करना हो, फोटो लेना हो, वीडियो लेना हो या फिर वॉइस रिकॉर्डिंग या फिर लोकेशन या फिर सेट डाउन करना हो, सब कुछ आप कर सकते हो अपने जीमेल से भी, ठीक है। तो बहुत ही दमदार और कमाल की एप्लीकेशन है दोस्तों, ये तो आपको बिल्कुल रखना चाहिए अपने मोबाइल में, इसको रजिस्टर करके रखे रहो ताकि आपका मोबाइल चोरी हो जाए तो आप इजीली अपने मोबाइल को ट्रैक कर पाओ और चोर को यहाँ पे पकड़ पाओ और जान पाओ कि किसने आपका जो मोबाइल है वो चोरी किया है। तो बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन दोस्तों, इसको ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो तो इसको एक लाइक ज़रूर कर देना और लाइक के साथ में जो रेड कलर का SUBSCRIBE बटन है उसको क्लिक करके चैनल को SUBSCRIBE भी कर लेना और साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको क्लिक करके ऑल पे कर लेना नई नई वीडियो की अपडेट के लिए। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको जो भी एप्लीकेशन अच्छी काम करती है या फिर एप्लीकेशन की ट्यूटोरियल या फिर कौन सी एप्लीकेशन बेस्ट है या फिर कोई भी टिप्स एंड ट्रिक है या फिर एंड्रॉयड ऐप से रिलेटेड वीडियो आपको यहाँ पे मिलते रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।